और इस वक्त ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं देखे वीरता पुरुसकारों के लिए देश की रक्षा में अतुल्ने योगदान देने वाले जवानू और अधिकारियों के नाम ये अवॉर्ड और इसी के साथ राश्ट्रपती भवन में रक्षा अलंकरन समारो इस वक्त चल रहा है सीधा राश्ट्रपती भवन से ये तस्वीरे जवानों को वीरता पुरुसकार दिया जा रहा है राश्ट्रपती देश के जवानों को सम्मानित यहां पर करती भी नज़र आएंगी का पर्चे देते हुए इंस्पेक्टर दिलीब कुमार दास है कॉंस्टेबल राच कुमार यादव कॉंस्टेबल बबलू राभा एवं कॉंस्टेबल शंभू रॉय ने आखरी सांस तक लड़ते हुए देश के लिए अपना सर्वोच्य बलिदान दिया सम्मान ग्रहन करें उनके परिवार्जन श्रीमती प्रांजली दास धर्मपत्नी स्वर्गय श्री दिलीब कुमार दास श्रीमती ज्यानमती यादव धर्मपत्नी स्वर्गय श्री राच कुमार यादव स्वर्गिय श्री बबलू राभा की धर्मपत्नी श्रीमती लिपिका राभा तथा माता श्रीमती कल्यानी राभा स्वर्गिय श्री शंभु रोय की माता श्रीमती अंजली रोय एबंपिता श्री वीजो राज रोय तो इस सुदेश्ट के लिए अपने प्राण नियुचावर करने वाले देश्ट वीरो को उनके बलिदान को याद करते वे उनके परिवार को यहाँ पर सम्मानित किया जा रहा है सिपाही पवन कुमार 27 फर्वरी 2023 को कश्मीर के पुल्बामा जिले में चलाए गया आतंक विरोधी अभ्यान में एक खोजी दस्ते का नेत्रित तु संभाल रहे थे उतक्रिष्ट रणनीति कुशलता के साथ अभेद्य खेराबंदी सुनिश्चित करने के बाद वो जो ही लक्षित मकान में घुसे वहाँ छेपे आतंकियों ने ग्रिनेट फेकते हुए अंधा धुन्द गोलियां बरसानी शुरू करती अपने साथियों को प्राणगा तक खत्रे के बीच देख वो निडर्ता से आगे बढ़े एब आतंकी का हत्यार चीनते हुए उसे बेहत नजदीक से मार गिराया तथा दूसरे आतंकी को घायल कर दिया गंभीर रूप से जखमी होने के बावजूद ये शूर वीर सैनिक आखरी सास तक आतंकी का मकाबला करते हुए अंततह वीर गती को प्राप्त हुए सम्मान ग्रहन करेंगी स्वर्गे सिपाही पवन कुमार की माता श्रीमाती भाजन दसी इबंपिता श्री शिशुपा अंद्ध्ध मेडिकल को चबस्मी बितालियन पंजाब रिजमेंट मर्नुपरांथ परांथ कप्तन अंशमान सेंग ऑपरेशन वेक दूद के अधिए